दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा विधानसभा चुनाव के बाद अब महाराष्ट्र और झारखंड में चुनाव शुरू हो चुका है। दो चरण में झारखंड में चुनाव होगा और एक चरण में चुनाव होगा महाराष्ट्र के अंदर। 20 तारीख को महाराष्ट्र में मतदान होगा और 13 और 20 तारीख को, यानी कि 13 और 20 नवंबर को झारखंड में चुनाव होगा। एक चुनाव और वेटेड था जिसकी अभी घोषणा नहीं हुई, यानी कि वो चुनाव अगले अपने समय पे पूरा होगा। वो चुनाव है दिल्ली का। दिल्ली विधानसभा का चुनाव फरवरी में ड्यू है। दिल्ली के जो पूर्व मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल, जिन्होंने इस्तीफा दिया और जिनके स्थान पर आतिशी मुख्यमंत्री बनी, आम आदमी पार्टी ने अपनी गुहार लगाई थी कि उनका चुनाव भी समय से पहले करा दिया जाए, लेकिन वो हुआ नहीं और चुनाव अपने समय पर होगा। लेकिन दिल्ली की राजनीति इस समय पूरे उफान पर है और क्योंकि दिल्ली और हरियाणा मिले हुए हैं, दिल्ली में लगातार भारतीय जनता पार्टी पिछले लगभग तीन दशक से दिल्ली की सत्ता से बाहर है, लगभग ढाई दशक से ज़्यादा हो चुका। तीन टर्म यहाँ पर पूरी की शीला दीक्षित ने कांग्रेस सरकार के रूप में, फिर उनचास दिन की सरकार अरविंद केजरीवाल की, और अब दो टर्म, दूसरी टर्म पूरी होने जा रही है दिल्ली के अंदर अरविंद केजरीवाल की, आम आदमी पार्टी की। तो इस लिहाज से लगभग 28, 27, 28 साल हो गए कि दिल्ली की सत्ता से भारतीय जनता पार्टी दूर है। हरियाणा में भी हाल ही में चुनाव हुआ है, तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन गई। दिल्ली क्योंकि हरियाणा के सबसे नज़दीक दिल्ली है, दिल्ली को तीन तरफ से हरियाणा ने घेरा हुआ है। अगर आप चलें तो फिर गुरुग्राम से आप देखें तो फरीदाबाद से आप देखें तो बहादुरगढ़ से आप देखें तो फिर सोनीपत से, ये तमाम दिल्ली को चारों तरफ से हरियाणा ने चारों तरफ से दिल्ली को घेरा हुआ है। इसलिए दिल्ली का चुनाव हरियाणा के हिसाब से काफ़ी हद तक प्रभावित होता है। लेकिन ये बात अगर मैं कहूँ कि पिछले काफ़ी समय से नहीं हुई, तीन टर्म से लगातार जो सरकार दिल्ली में अरविंद केजरीवाल की आम आदमी पार्टी की बन रही है तो हरियाणा में भाजपा की बन रही है। हरियाणा के भाजपा के जो सरकार बनती है उसका असर दिल्ली तक नहीं पहुंच पाया। खैर, अब क्योंकि चुनाव है तो चुनाव के अंदर बात चुनावी होंगी। दिल्ली का चुनाव मैंने आपको बताया कि हरियाणा से काफ़ी हद तक प्रभावित होता है, तो इस लिहाज से दिल्ली के अंदर इस समय कई मुद्दे इस समय पूरे चरम पर हैं और उनके साथ जोड़ा जा रहा है हरियाणा को। आपको ध्यान होगा पिछले दिनों दिल्ली के मुख्यमंत्री आतिशी ने बयान दिया था कि दिल्ली में जो प्रदूषण हो रहा है, क्योंकि जब ये मौसम बदलता है, गर्मियाँ जाने का और सर्दियाँ आने का, इस समय पॉल्यूशन की समस्या सबसे ज़्यादा होती है। इन्हीं दिनों में पर्व त्यौहार होते हैं। अभी दशहरा मनाया है लोगों ने, विजयदशमी हुई है, अब दीपावली आएगी और फिर छठ पूजा आएगी, और इन सभी पर पॉल्यूशन का जो जंजाल है वो खासकर दिल्ली को काफ़ी परेशान करता है। और पॉल्यूशन को लेकर दिल्ली की राजनीति भी पूरे उफान पर रहती है और आसपास के राज्य भी उस राजनीति में होते हैं। आपको ध्यान होगा कि दिल्ली के जब मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हुआ करते थे, तब तक जब तक पंजाब की सरकार आम आदमी पार्टी की नहीं थी, तो उस समय अरविंद केजरीवाल हरियाणा और पंजाब को घेरा करते थे। उसके बाद उनकी पंजाब में सरकार बन गई तो पंजाब को घेरना बंद कर दिया, हरियाणा को घेरना लगातार जारी है। दिल्ली की मुख्यमंत्री आतिशी ने पिछले दिनों दिल्ली के जो यमुना में पॉल्यूशन है, जल प्रदूषण को खासकर लेकर के, वहाँ पर एयर पॉल्यूशन और वाटर पॉल्यूशन दोनों बड़े गंभीर हैं और यमुना के प्रदूषण को लेकर के आतिशी ने हरियाणा सरकार पर हरियाणा के मुख्यमंत्री को कहें खासकर तो सीधे घेरा था। आतिशी ने कहा था कि दिल्ली के एयर पॉल्यूशन और वाटर पॉल्यूशन में हरियाणा का काफ़ी हद तक रोल है। जवाब दिया है नायब सिंह सैनी ने उसका। ये मैंने आपको पहले ही बता दिया, चुनाव है। तो नायब सिंह सैनी ने जवाब दिया है। नायब सिंह सैनी कह रहे हैं कि दिल्ली के अंदर जो पॉल्यूशन है वो हरियाणा की वजह से नहीं, दिल्ली की वजह से है। नायब सिंह सैनी कह रहे हैं कि दिल्ली को यमुना साफ करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने 6000 करोड़ रुपए दिए, जिनमें से 3000 करोड़ रुपए तो पिछले दो साल में दिए गए और आरोप लगा रहे हैं कि उस पैसे का सदुपयोग करने की बजाय दिल्ली सरकार ने दुरुपयोग किया। अब सुने क्या कह रहे हैं अरविंद केजरीवाल।
केजरीवाल।
आप सुने क्या कह रहे हैं नायब सिंह सैनी, हरियाणा के मुख्यमंत्री। तो आपने सुना इसके अंदर नायब सिंह सैनी कह रहे हैं कि जो दिल्ली की सरकार है वो दिल्ली के मुख्यमंत्री का शीश महल बनाने में लगी रहती है। कह रहे हैं कि उनको दिल्ली की जनता की परवाह ही नहीं है। इसके साथ साथ ही नायब सिंह सैनी ये भी कह रहे हैं कि जो एयर वाटर पॉल्यूशन की बात है, यमुना के पॉल्यूशन की, जहां उन्होंने कहा कि 6000 करोड़ रुपए दिए गए, जिनमें से 3000 करोड़ रुपए पिछले दो साल में दिए, और कहा कि यमुना शुद्धिकरण पर बताए दिल्ली सरकार क्या क्या, क्या किया। इसके साथ साथ ही नायब सिंह सैनी ने एक बात और स्पष्ट की है। दिल्ली सरकार ने, यानी कि दिल्ली के मुख्यमंत्री आतिशी ने कहा था कि जो हरियाणा की तरफ से पानी छोड़ा जा रहा है वो प्रदूषित होता है। तो उसके जवाब में अरविंद केजरीवाल ने तो उसके जवाब में हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने कहा है कि जो पानी छोड़ा जा रहा है हरियाणा की तरफ से, यानी कि उन्होंने कहा है कि जो हरियाणा से पानी दिया जा रहा है, पेयजल पीने वाला पानी, उसमें बीओडी उसकी मात्रा लगभग दो से तीन एमजी प्रति लीटर है, और जो सीएलसी नहर का पानी जा रहा है उसके अंदर बीओडी शून्य है। अगर आपको मैं बीओडी परिभाषित करें तो बीओडी के पूरे मायने हुए कार्बनिक जो पदार्थ होते हैं, यानी कि बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड पानी के अंदर जो होती है बीओडी, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड की जो मात्रा बता रहे हैं नायब सिंह सैनी, वो कह रहे हैं कि दो से तीन एमजी प्रति लीटर है जो मस्ट है। और इसके साथ साथ उन्होंने कहा है कि जो नहर का पानी दिया जाता है, नहर का पानी दिए जाने वाले कि उसके अंदर इस बीओडी की जो मात्रा है वो शून्य है। आप इसे भी सुनिए क्या कहा नायब सिंह सैनी ने।
तो यानी कि एक तरफ जहाँ दिल्ली सरकार कह रही है कि दिल्ली में प्रदूषण को लेकर के हरियाणा सरकार जिम्मेदार है, तो हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने इनको सीधा सीधा जवाब दिया अपनी प्रतिक्रिया में और कहा कि राजनीति ना करें। नायब सिंह सैनी कह रहे हैं कि दिल्ली के प्रदूषण के लिए हरियाणा नहीं बल्कि दिल्ली सरकार की अकर्मण्यता और उनकी जो काम ना करने की शैली है, इसके साथ साथ आरोप भी लगा रहे हैं कि दिल्ली सरकार की आम आदमी पार्टी की सबसे जो प्रमुख बात है वो सीधे आरोप लगा देना, झूठ बोलना, इस टाइप की बातें कह रहे हैं। एक तरफ तो प्रदूषण और दूसरी तरफ फिर चुनाव, क्योंकि दोनों साथ साथ लगभग आ रहे हैं। जहां पॉल्यूशन पर लेकर के राजनीति है तो क्योंकि चुनाव में आमने सामने होना है, नायब सिंह सैनी भी दिल्ली में जाएंगे जरूर चुनाव प्रचार करने के लिए, जिस प्रकार दिल्ली के नेता हरियाणा में आए थे। तो इस लिहाज से देखें तो ये जो बयान है नायब सिंह सैनी का, ये काफ़ी मायने रखता है। वैसे सबसे प्रमुख बात दोस्तों, क्योंकि पॉल्यूशन की समस्या इंटरनेशनल समस्या है, खासकर भारत में तो जहाँ जितने भी बड़ी सिटीज़ हैं, मेट्रो सिटीज़ हैं, उनके अंदर ये समस्या बड़ी गंभीर होती है। आपको क्या लगता है कि ये जो दोनों नेताओं के बयान हैं, ये क्या केवल राजनीति है और या फिर हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने तथ्यपरक जवाब दे करके दिल्ली की जनता की आंख खोलने का काम किया है? क्या हरियाणा दिल्ली के पॉल्यूशन के लिए जिम्मेदार है और या फिर आप सुने क्या कह रहे हैं नायब सिंह सैनी, हरियाणा के मुख्यमंत्री।
दिल्ली की सरकार की आदत केवल झूठ बोलना, उनको खुद के अलावा हमेशा सब में कमियां नजर आती हैं कि दूसरों पर इल्जाम लगाना और सरकारी पैसे से अपना शीशमहल बनाना, ये दिल्ली की आम आदमी पार्टी की सरकार की रीत बन चुकी है। तो मुझे लगता है कि आम आदमी पार्टी की दिल्ली की सरकार की आदत केवल झूठ बोलना और अपनी गलतियों को दोष दूसरों पर मढ़ने की है। दिल्ली सरकार को चलाने वाली आम आदमी पार्टी की यह रीत रही है कि उनको खुद के अलावा हमेशा सब में कमियां नजर आती हैं। हरियाणा से दिल्ली को जो पानी दिया जाता है उसका बीओडी लगभग दो तीन एमजी प्रति लीटर होता है। इसके अलावा सीएलसी नहर के जरिए जो पानी दिल्ली को दिया जाता है उसका बीओडी शून्य के बराबर होता है। लेकिन दिल्ली सरकार यह बताए, मैं ये पूछना चाहता हूं कि दिल्ली बॉर्डर से ओखला तक जो गंदे पानी के अट्ठाईस नाले यमुना में जाते हैं, उसमें प्रदूषण के लिए कौन जिम्मेवार है? दिल्ली की आम आदमी पार्टी की सरकार यह बताए कि केंद्र सरकार से यमुना को साफ करने के लिए यमुना एक्शन प्लान के नाम पर अभी तक 6000 करोड़ रुपए से ज्यादा मिल चुके हैं, जिनमें से 3000 करोड़ उनको केवल पिछले दो साल में मिले हैं। उस पैसे का दिल्ली सरकार ने क्या किया है?
तो आपने सुना, इसके अंदर नायब सिंह सैनी कह रहे हैं कि जो दिल्ली की सरकार है वो दिल्ली के मुख्यमंत्री का शीशमहल बनाने में लगी रहती है। कह रहे हैं कि उनको दिल्ली की जनता की परवाह ही नहीं है।
इसके साथ साथ ही नायब सिंह सैनी ये भी कह रहे हैं कि जो एयर वाटर पॉल्यूशन की बात है, यमुना के पॉल्यूशन की, जहां उन्होंने कहा कि 6000 करोड़ रुपए दिए गए, जिनमें से 3000 करोड़ रुपए पिछले दो साल में दिए, और कहा कि यमुना शुद्धिकरण पर बताए दिल्ली सरकार क्या क्या, क्या किया। इसके साथ साथ ही नायब सिंह सैनी ने एक बात और स्पष्ट की है। दिल्ली सरकार ने, यानी कि दिल्ली के मुख्यमंत्री आतिशी ने कहा था कि जो हरियाणा की तरफ से पानी छोड़ा जा रहा है वो प्रदूषित होता है। तो उसके जवाब में हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने कहा है कि जो पानी छोड़ा जा रहा है हरियाणा की तरफ से, यानी कि उन्होंने कहा है कि जो हरियाणा से पानी दिया जा रहा है, पेयजल, पीने वाला पानी, उसमें बीओडी उसकी मात्रा लगभग दो से तीन एमजी प्रति लीटर है, और जो सीएलसी नहर का पानी जा रहा है उसके अंदर बीओडी शून्य है। अगर आपको मैं बीओडी परिभाषित करें तो बीओडी के पूरे मायने हुए कार्बनिक जो पदार्थ होते हैं, यानी कि बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड पानी के अंदर जो होती है बीओडी, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड की जो मात्रा बता रहे हैं नायब सिंह सैनी, वो कह रहे हैं कि दो से तीन एमजी प्रति लीटर है जो मस्ट है। और इसके साथ साथ उन्होंने कहा है कि जो नहर का पानी दिया जाता है, नहर के पानी दिए जाने वाले कि उसके अंदर इस बीओडी की जो मात्रा है वो शून्य है। आप इसे भी सुनिए क्या कहा नायब सिंह सैनी ने।
नजर आती हैं। हरियाणा से दिल्ली को जो पानी दिया जाता है उसका बीओडी लगभग दो तीन एमजी प्रति लीटर होता है। इसके अलावा सीएलसी नहर के जरिए जो पानी दिल्ली को दिया जाता है उसका बीओडी शून्य के बराबर होता है। लेकिन दिल्ली सरकार यह बताए, मैं ये पूछना चाहता हूं कि दिल्ली बॉर्डर से ओखला तक जो गंदे पानी के अट्ठाईस नाले यमुना में जाते हैं उसमें प्रदूषण के लिए कौन जिम्मेवार है?
तो यानी कि एक तरफ जहां दिल्ली सरकार कह रही है कि दिल्ली में प्रदूषण को लेकर के हरियाणा सरकार जिम्मेदार है, तो हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने इनको सीधा सीधा जवाब दिया अपनी प्रतिक्रिया में और कहा कि राजनीति ना करें। नायब सिंह सैनी कह रहे हैं कि दिल्ली के प्रदूषण के लिए हरियाणा नहीं बल्कि दिल्ली सरकार की अकर्मण्यता और उनकी जो काम ना करने की शैली है। इसके साथ साथ आरोप भी लगा रहे हैं कि दिल्ली सरकार की आम आदमी पार्टी की सबसे जो प्रमुख बात है वो सीधे आरोप लगा देना, झूठ बोलना, इस टाइप की बातें कह रहे हैं। एक तरफ तो प्रदूषण और दूसरी तरफ फिर चुनाव, क्योंकि दोनों साथ साथ लगभग आ रहे हैं। जहां पॉल्यूशन पर लेकर के राजनीति है तो क्योंकि चुनाव में आमने सामने होना है, नायब सिंह सैनी भी दिल्ली में जाएंगे जरूर चुनाव प्रचार करने के लिए, जिस प्रकार दिल्ली के नेता हरियाणा में आए थे। तो इस लिहाज से देखें तो ये जो बयान है नायब सिंह सैनी का, ये काफ़ी मायने रखता है। वैसे सबसे प्रमुख बात दोस्तों, क्योंकि पॉल्यूशन की समस्या इंटरनेशनल समस्या है, खासकर भारत में तो जहाँ जितने भी बड़ी सिटीज़ हैं, मेट्रो सिटीज़ हैं, उनके अंदर ये समस्या बड़ी गंभीर होती है। आपको क्या लगता है कि ये जो दोनों नेताओं के बयान हैं, ये क्या केवल राजनीति है और या फिर हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने तथ्यपरक जवाब दे करके दिल्ली की जनता की आंख खोलने का काम किया है?
क्या हरियाणा दिल्ली के पॉल्यूशन के लिए जिम्मेदार है और या फिर दिल्ली सरकार की पॉलिसीज? कमेंट्स बॉक्स में आप जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।